नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों की ओर। आपको बता दें कि BJP नेता और टिकटॉक स्टार सोनाली फोगाट के परिजन उनकी मौत को लेकर अब लगातार सवाल उठा रहे हैं। अब सोनाली के भांजे एडवोकेट विकास ने उनके निजी सचिव सुधीर सांगवान पर गंभीर आरोप लगा दिए हैं। विकास ने सुधीर सांगवान को ही सोनाली की मौत का जिम्मेदार बताया है। विकास ने कहा है कि सुधीर सांगवान ने ही सोनाली फोगाट की मौत की साजिश रची और इसी बीच सोनाली फोगाट के भाई ने फेसबुक लाइव करके ये कहा कि गोवा में उनकी सुनवाई नहीं की जा रही है। उन्होंने गोवा में पुलिस स्टेशन के सामने खड़े होकर ये लाइव वीडियो शेयर किया है और सोनाली के भाई की ओर से गोवा पुलिस को हत्या का मामला दर्ज करने के लिए शिकायत दी गई है। लेकिन इससे पहले सोनाली फोगाट के भतीजे मोहिंदर फोगाट ने यह दावा कर दिया है कि सोनाली फोगाट के चेहरे पर मौत के बाद सूजन थी और उनके चेहरे पर एक तरफ स्ट्रेच मार्क्स भी थे। और आपको बताते चलें कि आगे उन्होंने कहा है कि हम इस मामले में जांच की मांग करते हैं। उन्होंने कहा कि सोनाली ने परिवार को बताया था कि उन्हें शक है कि कोई उनके खिलाफ साजिश रच रहा है। और झारखंड में अवैध खनन मामले में परिवर्तन निदेशालय ने बड़ी कार्रवाई करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के करीबी प्रेम प्रकाश को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि प्रेम प्रकाश मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनके पारिवारिक मित्र अमित अग्रवाल का काफी करीबी सहयोगी है। और इससे पहले देर रात को प्रेम प्रकाश के घर से ईडी ने दो एके सैतालीस और साठ कारतूस और दो मैगजीन बरामद की थी। हालाँकि बाद में रांची पुलिस ने एक प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया है कि दोनों ही एके सैतालीस प्रेम प्रकाश के नहीं बल्कि रात में उनके पास ठहरे दो पुलिस कांस्टेबल की है। और झारखंड और बिहार के करीब सत्रह लोकेशंस पर छापेमारी जारी है। बताया जा रहा है कि ईडी ने अवैध खनन और जबरन वसूली के मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा से भी पूछताछ की और इसी के बाद कई ठिकानों पर छापेमारी की गई है। झारखंड और बिहार के करीब सत्रह ठिकाने ऐसे हैं जहाँ पर अभी भी तलाशी अभियान जारी है। और अब आपको बता दें कि बुधवार की सुबह तक बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय सिन्हा बुधवार की शाम होते ही विधानसभा में नेता विपक्ष बन गए हैं। नीतीश कुमार के नेतृत्व में 9 अगस्त तक चली एनडीए सरकार में डिप्टी सीएम BJP विधायक दल के नेता तारकिशोर प्रसाद और उपनेता रेणु देवी नेता विपक्ष के रेस में पिछड़ गए हैं और बतौर स्पीकर ही नीतीश कुमार के सदन से भिड़ गए। विजय सिन्हा ने नेता विपक्ष पद की बाजी मार ली है और अब माना यह जा रहा है कि विजय सिन्हा को नीतीश से विधानसभा में टकराने के बाद नीतीश के विरोध के चेहरे के तौर पर देखा जा रहा है।
और इसे पार्टी ने समुचित तौर पर स्वीकार कर लिया है। अब BJP के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने औपचारिक रूप से विधानसभा अध्यक्ष को पत्र लिखकर बताया है कि मंगलवार को ही पार्टी विधायक दल की बैठक में विजय सिन्हा को विधानमंडल दल का नेता चुन लिया गया था। पत्र में यह भी बताया गया है कि विधानसभा में विजय सिन्हा और विधान परिषद में सम्राट चौधरी नेता विपक्ष होंगे। अब विजय सिन्हा और नीतीश कुमार का विधानसभा में टकराना संसदीय इतिहास के लिए भले ही एक खराब उदाहरण हो, जब दोनों एक दूसरे को परंपरा और नियम समझा रहे थे, लेकिन ये सीधी तकरार विजय सिन्हा के पक्ष में गई है। पहले भी जब 2020 में विधानसभा अध्यक्ष के लिए नाम चला था तो नंद किशोर यादव से प्रेम कुमार तक का नाम चला था, लेकिन आखिर में पार्टी ने विजय सिन्हा को चुना है और पार्टी की नजर विजय सिन्हा पर पहले से ही थी। और कांग्रेस नेता और पूर्व सांसद मिलिंद दवेड़ा ने देवड़ा ने बुधवार को यह आरोप लगा दिया है कि नगर निगम ने पिछले पांच सालों में मुंबई की सड़कों के लिए बारह हजार करोड़ रुपए खर्च कर दिए हैं। उन्होंने अब ये मांग की है कि मुंबई के साथ किए गए इस भ्रष्टाचार की सीबीआई जांच करवाई जाए। दरअसल BJP के अब बाद अब महाविकास अघाड़ी में शामिल कांग्रेस ने भी मुंबई में सड़कों के मुद्दे पर Shivsena पर परोक्ष रूप से निशाना साध दिया है। मिलिंद देवड़ा ने एक ट्वीट करते हुए कहा कि मुंबई नगर निगम ने साल 2017 से 2022 तक पांच साल में सड़कों के लिए करीब 12,000 करोड़ रुपए खर्च किए। ये राशि राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के बजट का लगभग 10 प्रतिशत है। हालांकि हर साल मुंबईकरों को सड़क के गड्ढों की समस्या का सामना करना पड़ता है। मिलिंद देवड़ा ने कहा है कि मुंबई को ये जानने का हक है कि देश की सबसे अमीर नगर पालिका को कौन लूट रहा है। देवड़ा ने भ्रष्टाचार की श्रृंखला की सीबीआई जांच की भी मांग उठा दी है और आपको बताते चले कि राज्य सरकार के पास इस मामले की जांच करने और मुंबई नगर निगम में भ्रष्टाचार का पर्दाफाश करने का भी अधिकार है। साथ ही उन्होंने ये भी सवाल किया है कि क्या महाराष्ट्र सरकार के पास सीबीआई की जांच करने की राजनीति इच्छा शक्ति है, इसकी कीमत कितनी होती है। मिलिंद देवड़ा ने अपने ट्वीट में कहा है कि मुंबई में हर साल सड़कों पर खर्च होने वाले फंड के आंकड़े जारी भी उन्होंने कर दिए हैं।
और सीबीआई ने कथित लैंड फॉर जॉब स्कैम में बिहार समेत देश भर में आरजेडी नेताओं के ठिकानों पर छापेमारी की है। ये कार्रवाई आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के पूर्व ओएसडी भोला यादव की गिरफ्तारी के बाद शुरू हुई। ऐसे में लालू प्रसाद की मुश्किलें काफी बढ़ चुकी हैं, क्योंकि भोला यादव न सिर्फ लालू प्रसाद के करीबी हैं बल्कि उनके राजदार भी माने जाते हैं। भोला यादव की जमीन के बदले रेलवे में नौकरी देने के मामले में अहम भूमिका मानी जा रही है। सीबीआई के लिए वही अब तुरुप का पत्ता साबित हो रहे हैं। सूत्रों के मुताबिक रिमांड अवधि में उनसे पूछताछ में मिली जानकारी के आधार पर ही सीबीआई ने ये पूरी कार्रवाई की है। भोला यादव से सीबीआई को कई ऐसे राज पता चले हैं जिससे कि वो अब तक दूर थे। दरअसल लालू प्रसाद यादव के साल 2004 से 2009 तक के रेल मंत्री के कार्यकाल में बगैर किसी विज्ञापन के कई लोगों को रेलवे में चतुर्थी वर्ग पद पर नौकरियां दी गई। अब आरोप है कि नौकरी देने के बदले उनके या उनके परिवार के सदस्यों से जमीन लिखवाई गई है और ये जमीन राबड़ी देवी, मीसा भारती, हेमा यादव और दिल्ली की एके इन्फोसिस्मेंट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के नाम पर पांच सेल डीड और दो गिफ्ट डीड के जरिए हस्तांतरित की गई। जमीन का कुल रकबा करीब एक लाख पांच हजार दो सौ बानवे वर्ग फुट है और सर्कल रेट के हिसाब से अभी इसकी कीमत चार करोड़ उनतालीस लाख अस्सी हजार छह सौ पचास रुपए है।